कांग्रेस में आज जो स्थिति, अराजकता की स्थिति है, वो नेतृत्वविहीनता के कारण है। वही राष्ट्रीय स्तर पर भी हो रहा है, जो उत्तराखंड में हो रहा है। अगर कोई समझदार नेता, अगर कोई लीडरशिप यहाँ पर होती है, कोई मत, ऐसा लगता है कि जैसे उत्तराखंड कांग्रेस लावारिस हो चुकी है, कोई इधर जा रहा है, कोई उधर जा रहा है, कोई समझाने वाला नहीं है, कोई रोकने वाला नहीं है, कोई नियंत्रण करने वाला नहीं है। जो नए अध्यक्ष हैं वो सत, आगे सत्रह तारीख को कार्यभार संभालेंगे। पुराने अध्यक्ष इस्तीफा दे चुके हैं, उनसे इस्तीफा मांगा गया है। कौन देखेंगे? जो प्रभारी थे देवेंद्र यादव, वो खुद ही अपने आरोपों में घिरे हुए थे, एक पार्टी का वो एक उसके गुट के नेता बने हुए थे, वो स्थिति है। हरीश रावत जी सर्वोच्च नेता उत्तराखंड के हैं, वो भी किनारा कशी कर गए हैं। आज मतलब कोई वो संभालने वाला नहीं है उत्तराखंड में कांग्रेस को। जबकि जबकि ये और ये इसकी कमजोरी की वजह से भी शायद ये जो कुछ विधायक धमकियाँ दे रहे हैं जाने के लिए, पार्टी छोड़ने के लिए, तो इसलिए दे रहे हैं कि कोई पूछने वाला नहीं है कि जो धमकी देखो लावारिस पार्टी को जो कुछ बोलना है, जो डराना है, धमकाना है, धमका लो। वैसे जब तक ये तेरह विधायक नहीं होते तब तक ये दल बदल भी नहीं कर सकते, पार्टी तोड़ भी नहीं सकते हैं। और तेरह विधायक इनके साथ जाना संभव लगता नहीं है। ऐसा लगता है कि पाँच छः विधायक ही हैं कि जो उतावले हो रहे हैं कांग्रेस छोड़ने के लिए। और इनमें से भी कुछ ऐसे हैं जो 127 वोट से एक जीता है, दूसरा विधायक एक ऐसा है जो एक सौ इक्यासी बयासी वोट से जीता है। अगर आपका दल बदल करते हैं तो सदस्यता जाएगी, या तो सदस्यता जाएगी या तो इस्तीफा देना पड़ेगा। इस्तीफा देंगे तो दोबारा चुनाव, उपचुनाव लड़ना पड़ेगा। उपचुनाव लड़ेंगे तो क्या गारंटी है कि आप चुनाव जीत भी जाएँगे। इसलिए बहुत संभव है कि जो भी है ये सब डराने के लिए, धमकाने के लिए काम इसके लावारिस कांग्रेस को ये सब कुछ हो रहा है। हो सकता है उनमें से जो धामी है, हरीश धामी, वो हरीश धामी क्या, उनका नाम तो हरीश धमकी होना चाहिए कि वो आज से पहली बार नहीं है जो धमकी दे रहे हो अपनी पार्टी को या दूसरे को, तो वो, वो तो उनकी आदत में शुमार है धमकी देने का और इस्तीफा देने का भी। पहले भी दे चुके हैं वो, हरीश रावत के लिए दे चुके हैं। अब धामी वर्सेस एक धामी भाई दूसरे धामी भाई के लिए हो सकता है इतना त्याग कर ले और इस्तीफा दे दे धारचूला से, तो ये हो सकता है। लेकिन मुझे लगता नहीं कि बाकी कोई छोड़ेगा, और छोड़ेगा तो उनको जब तक तेरह नहीं होते हैं तब तक उनको इस्तीफे देने पड़ेंगे। और इस्तीफा जो तो जब तक इस्तीफा भी नहीं देंगे तो बीजेपी में भी नहीं जा सकते हैं। बीजेपी में जाने की कोशिश करेंगे तो जो दल बदल लग जाएगा। और बीजेपी भी इनको क्यों लेना चाहेगी? आज की तारीख में बीजेपी को इतनी खुशी होगी कि उनका शत्रु कमज़ोर हो रहा है या मर रहा है, पर इतनी खुशी भर है। लेकिन न तो सरकार बनाने के लिए इन दल बदलों की ज़रूरत उनको है, न सरकार बचाने के लिए जब ज़रूरत है, क्योंकि बीजेपी के पास सैंतालीस सदस्यों का प्रचंड बहुमत है। तो तब की 2016 की बात अलग थी, तब तो भारी दाम भी मिल रहे थे, काम भी मिल रहा था, गारंटी भी मिल रही थी कि अब दोबारा चुनाव भी लड़ेंगे तो हम आपको टिकट भी देंगे, जीतोगे तो मंत्री भी बना देंगे। इस समय तो वो भी स्थिति नहीं है। तो इसलिए मुझे लगता है कि ये केवल डराने का नाटक कुछ लोग कर रहे हैं। और इस यही वजह से है कि जो आने वाला नेतृत्व है, करण मेहरा का बयान से तो ऐसा लगता है कि जिसको जाना है वो चला जाए, हमको इसके फिक्र नहीं है। और लगता है कांग्रेस के अंदर कुछ लोग कह भी रहे थे कि इनमें से कुछ तत्व ऐसे हैं, कुछ अराजक तत्व ऐसे हैं कि जो हर वक्त गले की फांस बने रहते हैं, तो इनमें से कुछ चले भी जाते हैं तो कांग्रेस को ज़्यादा नुकसान नहीं होगा।